आपका एक्जाम रोबें देखिए अब यहां पे मैं इस वीडियो में बहुत से टॉपिक कवर करूँगा जो कि आपको हेल्फुल रहेंगे और आप लोगों के बहुत से डाउट से हैं वो प्लियर हो जाएंगे और अधर एक्जाम से भी रिलेटेड जो अभी तक नहीं लिए नहीं सीईटी वो आपका अर्ली तूथाउजन ट्वंटी टू है दो जार बाईस से पहले पहले कंड़क किया जाएगा ठीक है तो यहां पर जो है यह भी बताया गया है यह जो बताया गया है और आपको पता ही होगा डॉक्टर जीते इंदर सिंग जो है यूनियन मि रख़े जाएंगे तो सबसे पहले मैं यहापे एक धारिना बनी है जो सीय गी आपकी तो सीटी जो है आपका यहापे बताया गया है कि आपका अर्ली तूथाउजन क्वेंटी टू यह नहीं दो जार बाईस से पहले होना चाहिए तो आपको यह मन में मत सोचना कि आपका दिसंबर में होगा या आपका अक्टोबर में होगा नॉबर में होगा ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका का मतलब है मतलब financial है आपका financial है जो होता आपका complete होता 31 मार्च को ठीक है तो यहां पर जो बात करी गई है 31 मार्च तक करी गई है ठीक है तो क्योंकि यह भी बहुत से exam है और CT conduct कराना करीब पहले तो form ही भरे जाएंगे एक पहले और उसके बाद एक महीने बाद आपका exam होगा लगपक पूरे ऐसे preparation करनी पड़ेगी उन्हें भी अपना ठीक है जिस भी organization को conduct कराने के देते हैं आपका CT तो उसके लिए कम से कम उनको एक दो महीने तो चाहिए और यहां पर आपका जो आप लोग देख सकते हैं तो यहां पर जो सीधर से मतलब है इससे आप लोग मत घबराना कि early 2022 इसका मतलब यह है अब कर जो फाइनेंशल यह रहे है यानि 31 जो आप लोग कोई official slavus नहीं है ठीक है तो आप लोग मत करना इसका slavus के पीछे मत घबराना कि इसका slavus क्या है pattern क्या होगा तो अभी तरह इसके बार में कोई जानकारी नहीं दीगी जो आपको और जगह आपको यूट्यूब में अदर साइट में आपको मेलेंगी वो सब जूटी है ऐसा कुछ नहीं है ठीक है वो सब तो उनके चक्कर में मत रहना इस लिए क्योंकि यहां पर भी slavus से नहीं डिफाइन किया गया है ना pattern बताया गया आपका slavus नहीं बताया गया और नहीं इसका आपका अभी तक pattern बताया गया अब सबसे बड़ी बात यहां पर आप यह है RRC Group D की ठीक है RRC Group D की जो भरती है उनका क्या हुआ तो दोस्तों यह अब तक सबसे या उनका भी एक्जाम आपका CT से ही होगा अब सबसे बड़ी जो 2019 में IT जो की तो 2019 में जो IT वेकंसी उसके लिए आपका क्या CT होगा 2021 में तो दोस्तों मेरा हमारा जवाब है नहीं फिल्कुल नहीं होगा 100% नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि दोस्तों यहां पर जो आपका है यह जो RRC Group D है यह आपका एक पहले ही define कर दे गया 22 से जितने भी एक्जाम होगा उन पर लागू होगा तो यह तो वैकेंसी आपकी 2019 की है ठीक है और आप NTPC के बात करें NTPC के आपका अभी ongoing process चल ला है ठीक है तो अभी tire 2 होगा उसका CBT 2 होगा जब भी होगा एल तो result आएगा तो यहां पर यह आपकी इस चीज़ का आपको CBT से नहीं होगा बहुत से ऐसे कहने YouTube चैनल बाते हो रही है कि आपके exam जोंगे CBT के द्वारा होंगी ऐसा कुछ नहीं होगा CBT रखा गया है इस मकसद से रखा गया है कि आपका जो exam होगा वह आपका जैसे बैंक के exam होते रेलवे के exam होते है उसमें आपको अलग-अलग exam द नहीं पड़ेगा तो यहां पर यह चीज नहीं करना पड़ेगा पर इसके डिषाडवानटिज भी हैं दोस्तों क्यूंकि सीटी जो का आप चलोगा आप पो शुर्टोर अगर आपको पर आते हैं वो हाड आ जया हो रहे ना तो आप लोग एक लिए बार दे पाओंगे बागी समझ रहे हो तो एक बार दे पाऊगे आप इसको एक्जाम को और अगर आपका स्कूर गलती उस दिन माननी कुछ भी हो जाता मतलब आप लोग एक्जाम देने गए हैं आपकी प्रफिशन अच्छी भी है कुछ कारणों से आप लोग सीटी आपको खराब हो जाता है तो आपको पूरा समझ रहे हैं ना पूरा आपका और जो आने वाले एक्जाम से उसा बरबाद हो जाएंगा तो इस चीज की यहां बड़ी अपडेट है आप लोग के लिए ठीक है अब मैं बात करता हूँ आरार्सी ग्रूप डी का एक्जाम दोस्तों कब तक होगा देखें यह तो र हमाई जो यूनिटी है सब की जो डेलवे के अभियाती है समिल के जो फ्रेंडिंग पर ला रहे हैं ट्वीटर पर भी उस पोस्त को भी डिलीट कर दिया जा रहा है आपको जैसे पता ही चला होगा अभी हाले में तो यह सब चीज़े हो रही है आरारसी बिल्कुल चुपी सा करा रहे हैं शांती पूर्ण धर्णा करा रहे हैं इस वीडियो का आप लोग देख लीजेगा ठीक है तो यहां पर इनुन सर ने बताया है कि आप लोग कैसे प्रोटेस्ट कर सकते हो इसके लिए आपने एक्जाम्स के लिए तो आप आप लोगों को पीसफुल अलेकर इस वीडियो को देखना है वीडियो के डंस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है पूरा कोई जब दस्ती मत करना वहां पर रखना लोग करना है प्रोटेस्ट पीसफुल तरीके से सरे कोशिश कर रहे हैं इसको करवाने कि आपके एक्जाम को ठीक है तो उनका आप लो विलम्ब हो चुका है उस तो इसका विदर नहीं बता है कि आरारवी ग्रूप D की एक्जाम डेट क्या है कि तो उसके लिह प्रोटेस करा रहे हैं सर तो आप लोग उनको पॉलोग कर सकते हैं उनको साथ जुड़ सकते हैं तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह आज तक है यह बता रहा है कि आपके जो एक्जाम डेट है जो आरार भी ग्रूप D है उसके आपके एड्मिट कार्ड रिलीज हो जाएंगी जल्दी तो अभी यहांपे एक्जाम डेट रिलीज हो जाएंगे और चाल दिन पहले आप लोग आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर तो यहां पर इस तरीके से आप लोग परिशान मत होईएगा आप लोग सरके सांद जूर के प्रटेस्स कर सकते हैं उसके बारे में सोच सकते हैं उनका साथ दे सकते हैं तो यहां पर इस तरीके से आप हमको साथ दे सकते हैं उनकी शांतिकून तरीके से आप लोग वहां पर ध टाइब करने चुले रहा हमाचे सब्सक्राइब धन्यवाद